दिल्ली के रोहतक रोट पर सराय रोहिला रेलवे स्टेशन के पास औरेंज कलर के बस के ब्रेक फेल होनी के कारण एक बड़ा हास्सा जिसमें तीन महिलाएं एक बच्चा घायल हुआ है पास की जीवनमला हॉस्पितल में घायलों को भरती कराया गया जहां बच्चे की हालत नाजुक बताई जा रही है मोके बर दिल्ले पुलिस और फायर ब्रिगेट के आला अदिकारी मौजूद है बचाओ का रिजारी है